दोस्तों लास्ट वीडियो जो मैंने बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि कीवर्ड रिसर्च आप लोग कैसे कर सकते हो। तो उसमें मैंने एक टर्म इस्तेमाल की थी, बैकलिंक। बैकलिंक बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बैकलिंक क्या होता है ये समझ लीजिए कि जब आपकी वेबसाइट किसी लिंक को रेफ़र करती है तो जो रेफरल वेबसाइट होती है वो एक तरीके से बैकलिंक होती है। इस तरह से बैकलिंक वर्क करता है। बैकलिंक इंपॉर्टेंट होता है, सीधी सी बात है कि सिंपल टर्म्स में हम बात करें कि अगर आप दो जने बात कर रहे हैं और तीसरे के बारे में बात कर रहे हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो तीसरा व्यक्ति है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो आप जिससे बात कर रहे हो उसके बारे में तो वो इंटरेस्टेड होगा उससे मिलने के लिए। तो एक तरीके से बैकलिंक वही होता है कि दो जने आपस में बात कर रहे हैं तीसरे के लिए और कह रहे हैं कि फलाना बंदा बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है, और जो दूसरा बंदा जिसके बारे जिसकी जिससे आप तारीफ़ कर रहे हो वो कहते हैं नहीं यार एक बार तो मैं ज़रूर विज़िट करूँगा उसके ऑफिस में, एक बार तो मैं ज़रूर जाऊँगा। वो विज़िट करने के बाद उसको कैसा लगता है ये उसका डिपेंडेंट होती है, लेकिन करंट सिचुएशन में बैकलिंक का अंत जो अर्थ है वो एक तरीके से यही जो है कहा जाता है। लेकिन बैकलिंक बनाने से पहले कुछ चीज़ों का ध्यान आप रख लीजिए, क्योंकि अब 2022 की तरफ हम लोग जा रहे हैं और हर साल जो बैकलिंक की परिभाषाएं हैं और कैटेगरी हैं वो थोड़ी-थोड़ी चेंज होती रहती हैं। तो आज इस वीडियो को मैं लंबा ज़्यादा नहीं करूँगा और थोड़ा-थोड़ा बताता रहूँगा और नई-नई जो चीज़ें आती हैं वो मैं आपको आने वाली वीडियोस में बताता रहूँगा कि backlinks और किस तरह से आप यहाँ पर बना सकते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेंबरशिप लेना चाहें तो मेंबरशिप भी ऑन है, आप ले सकते हैं। उसमें आपको एड फ्री देखने को मिलेगा और मेंबर्स के लिए हमारे पास कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी रहेंगी। और जो भी चीज़ मैं बताऊंगा उसके लिए Telegram का जो ग्रुप है उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मैं छोड़ दूंगा। और वहीं पर सारी थीम्स, सारा जो आजकल जितना भी हमारा कोर्स का मटेरियल है वो सारा आपको मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, कोर्स भी मैं वहाँ पे प्रोवाइड करा रहा हूँ आपको फ्री में, जिसके लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ते हैं, तो आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा। इससे पहले मैंने how to create Blogger account in Hindi 2022 उसके लिए बनाया था और सरकारी नौकरी की वेबसाइट का कैसे आजकल चल रही है कहानी वो बताई थी, और साथ साथ मैंने आपको कीवर्ड डिफ़िकल्टी और कीवर्ड कैसे रिसर्च करेंगे आप वो बताई थी। आज के इस वीडियो में बैकलिंक के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये चीज़ जानने की ज़रूरत है कि आप जिसके लिए बैकलिंक बना रहे हैं वो कितना वर्थ इट है, कितने backlinks की ज़रूरत आपको होगी। तो हम एक बार से फिर से हम अपने कीवर्ड रिसर्च पे जाते हैं और एक ये मोज की बार आप डाउनलोड कर लीजिएगा, अपने एक्सटेंशन होती है अपने Google क्रोम के अंदर। हम यहाँ पे एक लिखते हैं सिंपल सा कीवर्ड YouTube SEO and यहाँ पर हम सर्च करते हैं। अमूमन यही होता है कि आ, हम लोग backlinks बनाने पे ध्यान देते हैं, लेकिन हम ये नहीं जानते कि backlinks जो है कितने बनाने हैं तभी हमारी रैंक की पोजीशन क्लियर होगी। इसमें एक चीज़ और भी है, उसको और समझ लीजिए कि बैकलिंक आप पर्टिकुलर पेज के लिए बना रहे हैं या ओवरऑल वेबसाइट के लिए बना रहे हैं। ये भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है जिस जिसको लोग समझ नहीं पाते। अमूमन क्या होता है कि लोग मेन वेबसाइट के लिए बैकलिंक क्रिएट कर रहे होते हैं। अगर आपका कोई ऐसा टॉपिक है जिसमें ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है और बैकलिंक कम है तो आपको उस टॉपिक के ऊपर या उस पेज के ऊपर आपको बैकलिंक बनानी चाहिए अदर देन की पूरी वेबसाइट के लिए, क्योंकि वेबसाइट तो उसमें आ ही रही है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो जैसे कि हमने एक कीवर्ड तलाशा youtube seo, इसको इसका जो कीवर्ड डिफ़िकल्टी है वो काफ़ी हार्ड है। एंड इसमें हम नीचे आते हैं तो हम देखते हैं कि uh, सबसे पहले जो बैकलिंक बने हुए हैं, छः बैकलिंक बने हुए हैं, बीस बैकलिंक बने हुए हैं, तो ये काफ़ी हार्ड कीवर्ड है। इसके आगे हम लगा देते हैं इन हिंदी, फिर देखते हैं कि इसकी क्या स्थिति हमें देखने को मिलती है कि अगर हम youtube seo इन हिंदी लगा देते हैं तो यहाँ पर इसको अपडेट कर दूँ एक बार, तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें कितना पोटेंशियल है। और अगर youtube seo इन हिंदी कोई सर्च करता है तो क्या उसको कितने कीवर्ड यहाँ पर बनाने होंगे। थोड़ा सा टाइम ले रहा है ये, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। आज मैं आपको दो या तीन चीज़ें बताऊंगा, उसमें आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें समझ में आ जाएंगी। इतने मैं इसको पॉज कर देता हूँ जितने ये आ रहा है। तो जो हमने एग्जाम्पल लिया था youtube seo इन हिंदी में, तो वॉल्यूम उसकी अभी हंड्रेड है, लेकिन इसका जो पेरेंट टॉपिक है वो मैं समझा चुका हूँ कीवर्ड वाली वीडियो में, आप उसको एक बार चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ हम नीचे आते हैं और हमें पता चलता है कि कितने कितने इस पर जो है लोग बैकलिंक बनाए हुए हैं। तो अगर आप देखें तो ओ डैडी ओ डैड डॉट कॉम के नाम से कोई वेबसाइट है, वो यहाँ से काफ़ी तैंतालीस का ट्रैफिक रोज़ का ले रही है, इसमें कम ले रही है, हम क्योंकि एग्जाम्पल के रूप में चल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कोई बैकलिंक नहीं है। और इसी के साथ साथ अगर आप चल, चलते जाएँ, नीचे चलते जाएँ, तो यहाँ पर आपको बैकलिंक ज़ीरो के तरह दिख रहा है और जो है किसी भी तरह से आप इस पर आराम से रैंक कर सकते हैं। अब एक चीज़ मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताई थी, इस वीडियो में भी मैं हाथों हाथ बता देता हूँ कि बैकलिंक अगर आप उन्हें क्रिएट करने हैं और पर्टिकुलर वेबसाइट के बैकलिंक पे जाके एक बैकलिंक क्रिएट करना है तो आप यहाँ से देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर इसने दो बैकलिंक बना रखे हैं, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे बैकलिंक के ऊपर। अच्छा, अगर आपको कोई दिक्कत आ रही हो ना कीवर्ड रिसर्च करने में, तो आप instagram पे मुझसे पूछ लेना, या कोई कीवर्ड आपको रिसर्च करवाना हो तो मुझे बता दीजिएगा, क्योंकि आप लोग पैसे मत खर्च कर दीजिएगा, मेरे पास है तो मैं आपको बता दूंगा। तो अब इन्होंने क्या किया हुआ है कि यहाँ के दो बैकलिंक बने हुए हैं, एक इन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर बना रखा है और एक इन्होंने सेम ब्लॉग स्पॉट के ऊपर इन्होंने बैकलिंक यहाँ पे बना रखा है, यहाँ पे रिडायरेक्ट कर रहे हैं। ये दो बैकलिंक इन्होंने इन दो वेबसाइट्स के ऊपर यहाँ पर क्रिएट करे हुए हैं, एंकर और backlinks यहाँ पर बनाए हुए हैं। तो अगर आपके पास ऑप्शन है तो आप इस बैक इस पर भी जाके अपनी बैकलिंक क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको पता चल गया कि किस कीवर्ड के ऊपर आपको कितने बैकलिंक बनाने हैं, तभी आप टॉप टेन रिजल्ट्स में जो है वो आ सकते हैं। अन्यथा थोड़ी सी दिक्कत होगी, क्योंकि इंडेक्स करने में Google कई बार काफ़ी समय ले लेता है, जिसकी वजह से दिक्कतें हमें होती हैं। एक चीज़ और है यहाँ पे कि सर्च कंसोल जो है आपका, उसके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा वैसे तो, लेकिन थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि वहाँ पर आपको ये ज़रूर देखना है कि आपका जो पेजेस हैं वहाँ पर सही से इंडेक्स हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं। तो जब भी आप अपनी कोई पोस्ट लिख रहे हैं तो 24 घंटे बाद या पाँच सात दस घंटे बाद उसे एक बार चेक कर लें कि वो आई भी है कि नहीं आई है, और नहीं आई है तो रिक्वेस्ट डाल सकते हैं आप। वो आगे आपको मैं वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरह से सब चीज़ें की जाती हैं। अब हम चलते हैं Google पर और यहाँ पर हम दो वेबसाइट्स के बारे में बात करेंगे। I think इन दो वेबसाइट्स के बारे में आप जानते होंगे। एक तो है क्वारा। क्वारा एक बहुत अच्छी वेबसाइट है, आप नाइन्टी परसेंट इसमें लोग जानते होंगे। और क्वारा में अच्छी बात ये हो गई है अब कि आप क्वारा से पैसे भी कमा सकते हो अगर आप आर्टिकल जो है लिखना जानते हो तो। और दूसरी वेबसाइट है मीडियम। ये दोनों वेबसाइट ऐसी हैं कि जो Google के सर्च में भी आपको देखने को मिल जाती हैं। और जैसे मैंने कहा कि मोज़ में आप ये जो मोज़ की जो एक्सटेंशन है इसको आप डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा। और इनके जो साइनअप्स हैं वो बिल्कुल सुपर इजी हैं, कोई ऐसा प्रॉब्लम आपको देखने को इसमें नहीं आता। अब क्वारा जो है वो एक ऐसी वेबसाइट है जिसमें आपको हर तरीके का टॉपिक मिल जाता है, हर तरीके के फॉलोअर्स मिल जाते हैं। और इसमें कई बार ऐसा भी होता है कि लोग अपनी राय इतनी ज़्यादा भावनाओं में लिख देते हैं कि वो आपके लिए आर्टिकल का काम भी कर जाती है। थोड़ा बहुत हेर फेर अगर आप कर दें तो आ, आपका आर्टिकल भी यहाँ पर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर अगर हम सर्च करते हैं YouTube, सिंपल YouTube, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि YouTube से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स हमें मिल रहे हैं, तो यहाँ पे हम सर्च कर देंगे टॉपिक्स, तो हमारे पास काफ़ी सारे टॉपिक्स यहाँ पर खुल के आएंगे। तो यहाँ से यहाँ पर हमारा जो मेन आया, यहाँ पर आया YouTube कंपनी के इतने सारे फॉलोअर्स इसमें हैं। इसी तरह से अगर आप इस वेबसाइट को देखें, देखिए इसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है बहुत ईजी है। और अगर आप इसका डोमेन अथॉरिटी और पेज अथॉरिटी देखें तो वो भी कमाल की है, मतलब 95 मीडियम की है और मतलब मीडियम की डोमेन अथॉरिटी है और आपकी पेज अथॉरिटी जो है वो 83 है, तो बहुत ज़बरदस्त है। तो ये जो है आपका, और स्कैम स्कोर देखिए, वेबसाइट का स्पैम स्कोर जो होता है जितना लो होता है उतनी वो अच्छी वेबसाइट होती है, इस बात को भी आप जान लीजिए। तो यहाँ पर अगर आप सर्च करें सेम चीज़, यहाँ पर आप YouTube सर्च करिए तो आपको YouTube से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आप चाहें तो यहाँ पर आ, इसको लिख सकते हैं कि जैसे ये बहुत सारे दोस्तों को मेरी दिक्कत होती है ना कि YouTube पे कहाँ से हम टॉपिक लेकर आएँ, तो ये टॉपिक भी आपको मिल जाते हैं। आप देखिए इसने कुछ ऐसा लिखा होगा तभी इसको बासठ हज़ार क्लैप्स मिले हैं। तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं कि लोग किस तरह से यहाँ पर लिख रहे हैं अपने आर्टिकल्स को। इसी तरह से यहाँ पर आप ये आपको पूरा का पूरा मिल जाता है। आप चाहें तो इसमें आंसर दे सकते हैं और आंसर जब आप प्रोवाइड कराते हैं तभी आपको यहाँ पर जो है एक बैकलिंक आप यहाँ पे क्रिएट आराम से कर लेते हैं। आई थिंक इसमें कोई प्रॉब्लम आपको आएगी नहीं। अब जैसे मान लीजिए इसका कोई आंसर मुझे प्रोवाइड कराना है, how to start YouTube journal या इस यूट्यूब शॉर्ट्स वर्थ इट, तो मैं यहाँ पर अगर आंसर इसको देना चाहूँ तो मैं यहाँ पर आंसर दे सकता हूँ। और यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर एक लिंक का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं यहाँ बोल सकता हूँ yes it is worth it, worth it to grow your channel. ठीक है, यूट्यूब चैनल लिख दे लिख सकते हैं, यूट्यूब चैनल, एंड मैं इसके आगे और भी लिख सकता हूँ मेन कीवर्ड को फोकस करते हुए। You can check YouTube SEO on my website. ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ये कीवर्ड हुआ यूट्यूब एसईओ पे हम ले रहे हैं, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना चैनल का जो हमारी वेबसाइट है उसका हम यूआरएल डाल देंगे, जो कि मैंने बनाई हुई है YtGuruji Hindi. मैं एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूँ आपको, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। एंड यहाँ पर मैं डाल दूँगा और ऐड कर दूँगा, तो ये हमारी यहाँ पर बन गया और उसको मैं पोस्ट कर दूँगा। तो हमने क्या किया, हमने एक बैकलिंक यहाँ पर क्रिएट कर दिया। अब यहाँ पर कोई यूट्यूब एसईओ पे जैसे ही क्लिक करेगा तो वो हमारी उस पर पहुँच जाएगा। एंड यहाँ से हम क्लोज कर देते हैं, तो ये हमारा एक बैकलिंक यहाँ पर क्रिएट हो गया। उसी तरह से इसमें आप अगर देखें, मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। हम्म, कहाँ गए हम, यहाँ बैक आता हूँ मैं थोड़ा सा, एंड थोड़ा सा बैक आता हूँ। यहाँ पर आपको मीडियम पे आपको एक स्टोरी क्रिएट करनी होती है। आप चाहो तो जैसे थोड़ा बहुत यहाँ से आप ले सकते हो, अपने चैनल से भी आप निकाल सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पर आपको एक स्टोरी क्रिएट करनी होगी। स्टोरीज पे जाना, write a story, and write a story करने के बाद आप टाइटल दे दीजिए इसका, एंड यहाँ पर आप इसके बारे में थोड़ा सा लिख दीजिए। हम्म, हम्म, हम्म। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। पूरा लिखने के लिए ज़रूरत नहीं है आपको। तो इसमें देखिए मैंने इंटरनल लिंक भी बनाए हुए हैं, कॉपी, मतलब इस तरह से आप लिखेंगे, मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ इसमें। एंड इसको पेस्ट कर दीजिए यहाँ पे। और आप चाहें तो इसमें ऑप्शन भी आपके पास होते हैं, आप इसको क्रॉस कर देते हैं यहाँ से। आप इसमें चाहें तो बहुत कुछ आप कर भी सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप चाहें तो यहाँ पर आपके पास लिंक का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। तो अगर आप यहाँ पर अपना कोई कीवर्ड पे चाहते हैं, मान लीजिए इस तरह से मैं चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं लिंक अपना क्रिएट कर सकता हूँ। ये देखिए लिंक पे मेरे को करना है और मैं पर्टिकुलर पोस्ट के ऊपर एक लिंक क्रिएट कर दूँगा। मैं आपको जनरल बता रहा हूँ, आप प्रॉपर तरीके से करिएगा। ये हमारा लिंक यहाँ पर क्रिएट हो गया और इसके बाद आप चाहें तो फ़ोटो वगैरह भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर फ़ोटो करने का या आपकी जो वीडियो है उसका भी यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। आप अपनी वीडियो को भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। ऐड वीडियो पर जाएंगे तो आप YouTube की जो वीडियो का लिंक होता है, जैसे मैं आपको एक लिंक यहाँ पर पोस्ट करके दिखा देता हूँ। मेरी वीडियो कोई होगी इसके अंदर, youtube seo। आप सेम चीज़ कर सकते हो YouTube के लिए भी, जो मैं आपको इसमें बता रहा हूँ ना। जैसे यहाँ पर मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ। तो जैसे ये वाली मेरी वीडियो है, ये वाली वीडियो को मैं यहाँ से ले लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ। कहाँ गया, ये रहा। यहाँ पे आप डाल दीजिए एंड उसके बाद आप यहाँ से पब्लिश कर दीजिए, अपने आप आ जाएगी वीडियो यहाँ पर। एंड यहाँ से आप पब्लिश कर दीजिए। टैग्स डालना चाहें तो आप टैग्स डाल देते हैं यहाँ से youtube seo, इस तरह से आप देखिए यहाँ पर आपको टैग्स भी मिल जाएंगे। पब्लिश कर दीजिए, हमारी स्टोरी पब्लिश हो गई। इसको आप बाद में एडिट भी कर सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक तो हमारे पास दो तरीके तो ये हो गए बैकलिंक बनाने के। इसमें आपके देखो डबल बैकलिंक बन गया एक तरीके से, आपका यहाँ पर भी वेबसाइट का बन गया यहाँ पर, और आपकी वीडियो भी यहाँ पर आ गई। तो और इसको आप जो है पब्लिश कर सकते हो यहीं से, Facebook पे, Twitter पे, लिंक्डइन पे, इन सब जगह आप जो है कर सकते हो। देखो ये पूरा पोस्ट हमारा यहाँ बन के आ गया है। तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है, आप अपने YouTube के लिए भी यहाँ से बैकलिंक बना सकते हो और वेबसाइट के लिए भी आप बना सकते हो। तो एक पेज पे एक बार में आप दो बैकलिंक एक साथ बना सकते हो। अमूमन होता भी यही है कि जो हम YouTube के लिए बोलते हैं वही हम अपने ब्लॉग पर भी डालते हैं, तो आप दोनों काम यहाँ से जो है वो क्रिएट कर सकते हो। आ, तीसरी जो चीज़ है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, आइए इसको भी समझ लीजिए, लेकिन आगे लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। यहाँ पर आपको सर्च करना है ड्रॉप माई लिंक Google पे जाके, एंड आप यहाँ पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा थोड़ा सा मशक्क़त का काम करना पड़ेगा। वो दोनों प्लेटफॉर्म थोड़े से ईजी थे। यहाँ पर आप सर्च करिए YouTube, जैसे सेम हम कर रहे हैं यहाँ पे youtube seo सर्च करिए और यहाँ पर ब्लैक प्लेटफॉर्म्स लेने हैं आपने, या आपने गेस्ट पोस्ट लेनी है। अगर गेस्ट पोस्ट वो होती है कि आप दूसरे के, इस मतलब वो मत समझना कि किसी की दीवार पे जाके लिख रहे हो आप, किसी के ब्लॉग पे जाके आपको एक गेस्ट पोस्ट मिल गई तो आप जो है उसको सर्च कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम सर्च कर रहे हैं youtube seo, और ऐसी जगह हम सर्च कर रहे हैं जहाँ पर लिखा हुआ हो एक्सेप्टिंग द गेस्ट पोस्ट, मतलब वो ब्लॉग या वेबसाइट एक्सेप्ट कर रही हो ब्लॉग पे, या फिर हमारे पास कंट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं, गेस्ट राइटर बनना चाहते हैं, किसी की वेबसाइट पे कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो वहाँ पे हमारे को Backlinks जो है मिल जाते हैं। तो ये हम कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप कमेंट्स में बैकलिंक बनाना चाहते हो तो वो भी बन सकते हैं। डू फॉलो जो कमेंट्स होते हैं वो भी आपको मिल सकते हैं। तो यहाँ जैसे मान लीजिए मैं कमेंट्स में बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ सर्च करूँगा, और जैसे ही मैं सर्च करूँगा तो आपको यहाँ पे पिन इंटरेस्ट का ऑप्शन मिल गया, और यहाँ पर ये I C T web dot O R G के नाम से एक वेबसाइट मिल गई। ये बिल्कुल लेटेस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको अभी तक नहीं बताया होगा किसी ने। तो यहाँ पर ये सही वेबसाइट नहीं ओपन हो रही है। कुछ वेबसाइट्स होती हैं ओपन, कुछ नहीं होती हैं। यहाँ पर हम इसको खोल लेते हैं और यहाँ पर आप पूरा इन्होंने समझाया हुआ होगा आपको कि किस तरह से आपने जो है अपने कमेंट्स जो है वो बनाने हैं और सारी चीज़ें यहाँ पर करनी है। How to find do follow comments lives in your niche, तो ये सारा इन्होंने आर्टिकल दे दिया और इसके ऊपर भी आप बना सकते हो। नहीं है तो आप इसमें और ऑप्शंस आते हैं, जैसे मैंने बोला आपको कि आप फोरम्स में भी डाल सकते हो और जो आप इंटेंस डिबेट के अंदर भी डाल सकते हो। ये सारी चीज़ें जो एक मतलब एक डिजिटल मार्केटर होता है ना वो करता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमें गेस्ट पोस्ट पे करना है तो हम सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद neil patel की वेबसाइट पर आ रही है, सर्च इंजन जनरल, ये बहुत बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं। और ये मोज बार जो मैंने आपको बताई है ना डालने को, इसलिए मैंने बताई है कि आप इसको डाल लीजिएगा। एस ई एम रश है, ये कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं, शाउट मी क्लाउड हर्ष अग्रवाल की आई थिंक ये वेबसाइट आपसे कह रही है कि गेस्ट पोस्ट करा लीजिए। तो इनकी कुछ शर्तें होती हैं और आप उन शर्तों में अगर आते हैं तो ज़रूर डालिएगा। जैसे increase your online audience by guest posting, तो यहाँ हम इसको खोल के देख लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ शर्तें हैं इनकी, ये शर्तें आपको पढ़नी पड़ेंगी। व्हाट इज़ गेस्ट पोस्टिंग लिखा हुआ है इन्होंने, किस तरह से आप गेस्ट पोस्ट करोगे, आपको क्वालिटी ट्रैफिक मिलेगा। ये तो खैर गेस्ट पोस्टिंग में इन्होंने समझा रखी है, तो इसमें तो कुछ खास दिखाई नहीं दे रहा। तो यहाँ पे हम किसी और वेबसाइट पर चलते हैं, शाउट मी लाउड पे चलते हैं। शाउट मी लाउड पे इन्होंने 2017 की ये पोस्ट है, इसमें इन्होंने बताया हुआ होगा कि क्या क्या है, गेस्ट पोस्ट या किलिंग ब्लॉग, यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। अब देखिए यहाँ पर उन्होंने बताया है कि किस तरह से आपको गेस्ट पोस्ट करनी है, कंटेंट कितना बड़ा होना चाहिए, स्पम कंटेंट नहीं होना चाहिए, ये कॉपीराइट इमेजेस नहीं होनी चाहिए, कंटेंट की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, सेल्फ प्रमोशन नहीं हो, मतलब I don't mind self promotion as long as adding your value the article, मतलब ज़्यादा नहीं होना चाहिए, होना चाहिए लेकिन अनरिलेटेड इश्यूज नहीं होने चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको हर्ष अग्रवाल की वेबसाइट है, हाँ मैं सही था। तो ये बहुत पुराने Blogger हैं, इनसे भी आप बहुत कुछ सीख सकते हो। तो ये इस तरह से आप यहाँ पर इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस को भी देख सकते हो। लेकिन फ़िलहाल अगर आप बिगिनिंग लेवल पे हो तो आप मीडियम डॉट कॉम और कोरा से स्टार्ट करो, और जैसे जैसे मैं आगे आपको बताऊंगा, आगे मैं आपको डायरेक्टरी सबमिशन भी बताऊंगा, सोशल मार्किंग भी बताऊंगा, प्रोफाइल मेकिंग भी बताऊंगा। और आप एक चीज़ और भी कर सकते हो कि अपने वेबसाइट से रिलेटेड कोई ब्लॉग स्पॉट पर या WordPress पर कोई ब्लॉग बना लो, या वीबली पे बना लो, विक्स डॉट कॉम पे बना लो फ्री वाली में, और उससे आप एक लिंक ले लो फॉर द टाइम बीइंग, क्योंकि कई बार ऐसे कुछ टॉपिक्स ऐसे, कुछ ऐसी वेबसाइट्स बन जाती हैं जो मतलब प्रोवाइड करा देती हैं अच्छे क्वालिटी Backlinks. तो इस तरह से आप Backlinks क्रिएट कर सकते हो अभी 2022 में, और इसके आने वाली वीडियोस में मैं आपको और कुछ बताऊंगा। आई थिंक आपको ये वीडियो क्लियर हुई होगी। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक अपना बहुत बहुत ध्यान रखो।